हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपका दोस्त अमन वशिष्ट और हमारे साथ है फ्लेक्सी एक बार फिर से आपका सवागत है नई वीडियो में तो अभी बहुत दिन से मैं एक प्रॉब्लम फेस कर रहा था जब से हमने जैक और फ्लेक्सी के लिए सेपरेट जगा वनाई थी तो यहीं पर जाजातर रहते हैं मतलब जैसे सुबां एक गंटे को एक 550 ख रा लीं तो क्या होता है जैसे यह पर ऑफी हमने क्योंकि यह पूरा घॉब्लोमें नहीं और कोई थेजाते हैं उसके पाद क्या होता है यह पैरों में पॉस में मिष्टी लग जाती है और इनके पूरे मतलब बालों में कोट में पूरे गंदे हो जाते हैं और अगर आप लोग हमारा चैनल स्टार्टिंग से देखते आरे तो आपको एक चीज और पता होगी कि क frase के सथो बहुत बड़ी प्रम्लमम कि यह नहादे नहीं यहाに सos निलाने लेके जाते इसके बाद भी जिलाएंगी तो इसको निलाहना बहुत मुश्किल मिया मिया Testing से जो के लिए एक वीडियो बना लेते हैं अभी बात करते हैं पैट वीट के वारे में तो अब ही जितने भी पैट पेरेंट्स हैं जो भी हम वीडियो में दिखा रहे हैं तो सारे जो ग्रूमिंग प्रोडक्ट हैं सारे वाइप से यह सब केमिकल फ्री है कोई भी हार्ष केमिकल नहीं कोई भी पैस्टिसाइड वगेर इनमें यूज नहीं किया गया तो आपके डॉग के लिए बिलकुल ही सेफ है और उसकी स् इतने भी वाइप से इनका जो हमारा इंग्रीडेंट्स है वो हमारे ग्लोबल सप्लायर से सोर्स किये गये हैं और इनके जो पैकिंग के लिए मैटरियल यूज किया गया है यह यह बनाए गये हैं मैनुफेक्चर किये गये हैं डव्ली एचो जी एमो की गाइडलाइन्स के की अंदर और अभी हम आतने जिछाते हैं यूज करके सबसे पहले जैसे अब इसे सबसे पहले वाले हम इसको क्ली民 करेंने यह जो है बोत दो जो के लिए पाजर दोनों के लिरे आप यूज कर सकते हैं और इसमें क्या मत्लब जो fungus, bacteria, virus वगेरा है उसकी भी कोई problem नहीं आएगे अगर आप अपने dog के pause को clean करने के लिए paw wipes यूज़ करेंगे तो सबसे पहले हम निकालते हैं इसमें से यहाँ से भी आप निकाल सकते हैं मैं यह open नहीं किया है भी तो हम अंदर से निकालते हैं एक वाइप लिया आपने उसके आप फ्लेक्स इधर आओ बेटा इधर आओ गुड़ गुड़ तो यह जो है नोज और पॉवाइप से नोज क्लीन करने के लिए और पॉस के लिए दोनों के लिए यही उसकरना है रूखो अभी यह दिखो गुड़ गुड़ यह दिखो इस तरीके से आप इसके पॉस क्लीर करेंगे सारी डर्ट, बैक्टीरिया, वाइरस, फंगल, इंफेक्शन सबको यह खतम कर देंगे, दूसरा दिखो गुड़ गुड़ फ्लेक्सी तो इस तरीके से आपको पॉव वाइप्स करने है है न फ्लेक्सी? अब आते हैं इयर क्लीनिग वाइप्स के उपर तो यह डर्ट, ओर्डर, वैक्स सबको आपके डॉप के इयर से क्लीन कर देगा अभी करके दिखाते हैं आपको यूज फ्लेक्सी दरओ, गुड़ गर्ड आपको इस तरीके से लेना है और जो भी अगर डर्ट है इयर में वैक्स होती है वैक्स जम जाती इयर में उसको रिमूव कर देगा गुड गर्ड फ्लेक्सी इस तरीके से आपको जेंटली अराम से क्लीन करना है और श्मेल आती है कि इसमेसे उसकी बी प्रोब्ल्म खत्म हो जाएगी और इसके इंदर डिएजिंग फेक्ट भी है तो क्या है हल्की हल्की से आपको थोड़ी थोड़ी सी खुश्बू टाइप की भी आएगी बस ब्स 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 बस ब्स है यह वाले दिखर फ्लेक्षी बस बात करते हैं आई क्लीनिंग वाइप की तो आपके डॉक की आई से जाए से आपने कभी नोटिस किया होगा एक डिस्चार्ज ट्राइप का निकलता रहता है टियर्स निकलते रहते तो उसके जैसे यहां पर स्टेंस पड़ जाते हैं तो उनको रिमूव करने के लिए अभी देखो इसके अंखों के इदा गुड़ गुड़ तो इस तरीके साब को क्लियर करते हैं अब बार यह आती है सबसे इंपोर्टेंट एंड वन आफ मैं फेवरेट वाइप सेनिटाइजिंग ग्रूमिंग वाइप तो सबसे जादा ग्रूमिंग का इश्यू आता है टा इसके बाद यह गंदे होया आते हैं दूल मिट्टी में तो उसके बाद यहां पर अगर आप अपने डॉप को बाहर चे खिला के ला रहे हैं डर्ट वगारा में गंदा हो गया तो उसके लिए आप यूज कर सकते हैं सैनिटाइजिंग ग्रूमिंग वाइप्स यह लिया और इस तरीके से आपको लेना है यह पूरे में यह देखो पूरी ने केरिया में भी इदर अराम से पूरी बॉड़ी को यह क्लीन कर देगा सैनिटाइज कर देगा जम्स वगएरा को सब को क्लिक कर देगा बॉड़ी और को भी रिमूव कर देगा स्मेल आती है जैसे बारिश के टाइम में डॉक्स से और एक चीज आपको याद रखनी है कि वन टाइम आप एक वाइप को एक ही बार यूज कर सकते हैं उसको आपको फिर डिस्पोज कर देना है फिर यूज नहीं करना अगर फिर दुबारा से अगर यूज कर रहे हैं तो दूसरा वाइप यूज करेंगे आप इनको रेगुल आप उसके लिए इसको अराम से यूज कर सकते हैं यह बिल्कुल ही सेफ है और बात करें इनके प्राइज की तो इनका प्राइज भी काफी कम है क्योंकि यह इंडिया में ही मैनुफेक्चर्ड है इंडिया की कंपनी है यह पैटविट और इन प्रोडक्ट्स का लिंक जो है सब्सक्राइब करें और डिकूट्aty को से अरो श्यर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें thank you